इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Gmail Par Photo Kaise Dalen, यानी Gmail Par Photo Kaise Save Kare. अगर आपके पास कोई फ़ोटो है और आप उसको अपने जीमेल में सेव करना चाहते हो हमेशा के लिए, ताकि कभी भी आप उसे वापस ला सको, तो कैसे लाना है, कैसे सेव करना है, आइए जानते हैं। इसके लिए आपको जीमेल को सबसे पहले ओपन करना है अपने फ़ोन में। ये तरीका हर फ़ोन में काम करता है और हमेशा काम करेगा। कंपोज ईमेल पे टच करो, यहाँ पे आपका Gmail आईडी होगा, नीचे आपको अपना ही ये वाला Gmail ID same to same enter कर देना है जो ऊपर है। ध्यान रखिएगा सेम टू सेम करिएगा। कर दिया है मैंने, ये इसका मार्क बन के आ गया है, यानी आइकन बन के आ गया है। वैसे ये Gmail आईडी ही है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सब्जेक्ट में लिख देना है वो चीज़ जिससे आप इसे बाद में ढूंढ सको। मान लीजिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पे माई होम वर्क कर दिया मैंने। कंपोज ईमेल पे आइए। कंपोज ईमेल पे आने के बाद ऊपर पिन का निशान मिलेगा, इस पर टच करो। अटैच फाइल ऑप्शन पे टच करना है आपको, थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे अपना पीडीएफ या फ़ोटो ले लीजिए। तो यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट में से एक फ़ोटो ले लेता हूँ जो मेरे काम का है। तो मैं नीचे की तरफ जाता हूँ, मैं एक ये वाला फ़ोटो और एक ये वाला, दो फ़ोटो ले लेता हूँ। मैं सिलेक्ट ऑप्शन पे टच करता हूँ, ये आ गया है, दो फ़ोटो हमने ली है। एरो ऑप्शन पे टच करिए और यहाँ पे हमारी फ़ोटो सेव हो गई है। अब बाई चांस मान लीजिए हम उसे ढूंढें कैसे, तो आपको सर्च ईमेल पे आना है। जो आपने नाम डाला था, मैंने डाला था माई होमवर्क, तो मैं यहाँ पे होमवर्क टाइप करूँगा। तो होमवर्क लिखने के बाद यहाँ पे मेरा जो मेल है वो आ जाएगा, आप देख सकते हैं। पुराने भी आ रहे हैं, मैंने पुराने भी सेव कर रखे हैं। शायद आप समझ गए होंगे इस तरीके को। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है लाइक ज़रूर करें, अगर आपका कोई सवाल है कमेंट करें।